हुआ है है वेलकम बैक तो दे लिटेस अपिसोड ऑफ टेक स्वामी और आज हम बात करने वाले हैं साटड़े की स्पेशल न्यूज के बारे में चलिए यह पहली न्यूज के चलते हैं यहां पर टाइम वेज बिल्कुल नहीं करना है सैटड़े की न्यूज थोड़ी लंबी ह यहां पर पहली जो न्यूज आती है वह है एटल का 995 का प्लाइन यहां पर मन्त आपको मिलेगा वान जीवगी का डैटा यहां में रूटीन वाला नहीं है बड़ी यहां पर चीज है आपको पूरे 180 डेस के लिए अनलिम्टेड कॉस में लेंगी अनलिम्टेड रोमेंग अलिम्टेड लो गया मर्जी बहुरा मजे लो कॉलिंग के यानि कि जो keyboard है वो भी touchscreen होने वाला है तो Apple कुछ revolutionary आने वाला है अपनी MacBook लाइनप में जो कि अभी तक laptops में हमने रियल लाइफ में नहीं देखा है तो उपरा display नीचे keyboard भी touchscreen तो देखते हैं यह कब तक आ जाता है कि यह एक नई MacBook होगी यह नहीं यह तो भी नहीं पता वड़ी एक laptop ज़रूर होने वाला है एक हमारे Apple की दरफ से बड़ यह क्या फाइदा तुम्हारा कोई product budget में तो आता नहीं है आम आदमी कैसे गरीद पाएगा अगली न्यूस है यह Xiaomi की तरफ से Xiaomi Mi 7 और Mi Mix 2S जोगी इस साल flagship devices launch करेगा Xiaomi उन में हो सकता कि Samsung की OLED panels देंगे लों मिलें Samsung OLED panel आपको पता है बहुत ही अच्छे होते हैं मेरे सब से best panels होते हैं और आपको इतनी crisp display मिलती है मज़दार display मिलती है वह Xiaomi adopt करने वाले Mi Mix 2S में और Mi 7 में Mi Mix 2S अभी MWC में launch होने वाला तो हुआ नहीं है चलो कोई बात नहीं बड़ मार्च 27 को मिल जाएगा आपको launch जाएगा चाइना में इंडिया में भी आजाएगा तो Samsung की OLED display साब में Mi 7 की आप सब को बहुत बेट है अगर एक Mi 7 की वीडियो चाहते हो कि क्या rumors आ रहें क्या प्रड़क्ट आये नहीं और फिर भी आप जाके इसको कर पाऊगे एक्सपिरेंस यह चैन नहीं में इसका पहला की बाइक है यहां पर और साथ में और भी बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा तो जो प्रड़क्स की आप डिमार्ड होगी जो की लोगों को पसंद आएगा वह इंडिया में शौमी जल्दी लेकर आ जाएगा भी आगली न्यूस क्वालकॉम की तरफ से क्वालकॉम ने स्नैप रहेंगा 700 सीरीज का जो चिप है वो लॉंच कर दिया अब यह 700 आता है 600 और 800 के बीच में यान की पावरफुल तो बहुत है पर पावर एफिशेंसी भी बहुत ज्यादा है अब इसमें भी आप क्रायो कोर्स यूज़ किये हैं जो के एक देखने को मिलेंगे यह तो देखने वाली बात है टीज हुआ है कि ओपो और पंदरा इस प्रसेसर के साथ हो सकता है और यह पहला फोन सा वह तो देखने वाली बात होगी वह अगली जान्यूस वह फिसे शोमी के दो से हैं इसके बार में मैंने आपको एक पूरी वीडियो भी मना दी थी ब्लॉग भी लिएक है दोनों के डिस्क्रिप्शन में लिंक है अगर आपको वो देखने हैं और आई-कार्ट में वीडियो का लिंक में दे रहा हूँ वह यह रैडविं का नोट 5 अगर आपको परचेस करना था यार फ्लेश सेल में मिलनी पारा क्या करें हमने बहुत बाट राई कर लिया और ना करते हैं बड़ वो मिलता नहीं है तो यहां पर आपके पास एक ऑप्शन है ऑफ-लाइन खरीदने का अगर आपको फोन करीदने है दोजार रुपे दीजे मी प्रेफर्ड पार्टनर स्टोर पे और आपकी बुकिंग हो जाएगी आठ मार की तरह से OnePlus की यहां पर फोटो लीख हो रही है OnePlus 6 की आप देख सकते हैं पीछे की साइट से रिफ्लेक्टिव बैक देख रहा है और सामने की साइट यह काफी आइफोन 10 जा देख रहा है आइफोन 10 की तरह इसमें नौच देखने को मिल रहा है और बाकी साइट सारी बेजल और यहां पर जो बैक है वो थोड़ी से डिफरेंट है बैक जो अब आ यहां पर फिंगर्पेंट स्कैनर देखने को मिल रहा है पता चल रहा है कि यह इंडिस्प्ले फिंगर्पेंट स्कैनर नहीं मिलने वाला तो बान प्लस 60 में शायद मिलेगा बागी इसकी 5Z, Asus Zenfone 5 Lite, अब यह 3 फोन काफी कमाल के हैं, काफी हाडवेर, कैमरा, सॉफ्टवेर, सब बढ़िया चीजों के साथ आये हैं, अब यहाँ पर जो Asus का 5 और 5Z है, उसका डिसाइन ये वाला है, सेम आईफोन 10 वाला, बट पीछे से काफी डिफरेंट है, और यहाँ पर 5 Lite है, वो यह वाला design आता है, 18-9 वाला, और यहाँ पर bezels देखने को काफी अतन मिल जाते हैं, तो phones काफी अच्छे लगे, बाकी अगर यार आपको वीडियो देखनी है, तो Zenfone 5 की मैं बना चुका हूँ, आई-कार्ड में आपको मिल जाएगी, और यार अगर आपको 5Z और 5 Lite की वीडियो देखनी हैं, तो नीचे कमेंट करके आप बता सकते हैं, अगली जो न्यूस है, वह है एनरजाइजर की तरफ से, एक SC कंपनी है, जो की बैटरी इसके लिए बहुत ही पॉपलर है, MWC में हाली में इन्हों ने एक नया फोन लाँच किया है, जो की ऐसा कुछ दिख आपर आपको पावर का कोई कमी नहीं मिलेगा, 16,000 mAh की बैटरी, इतनी बड़ी बैटरी मनलब जिसको फोन की मनलब पर एक प्रॉलम होती है, यार फिर चार्ज करूँगा, फिर चार्ज करूँगा, तो यह 16,000 mAh का बैटरी का फोन है, वहिया ले लो उसके बाद टेशक हत लेगने को मिल जाते हैं, जैसे कि पीछे और उसके नीचे fingerprint scanner भी है, और यहां पर बात यह है कि इंडिया में बोल दिया कि 2008 में नहीं आने वाला तो मंगवाना है, तो बाहर से मुआ सकते हो, यहां पर 2019 का वेड़ कर सकते हो, बाकि यार अगर आपको फुल इंफॉमेशन ज लीक हो गया है, जिसके बीच में और यहां पर लेक ब्लू कलर जैसा को जो यहां पर कलर दिख रहा है, यह फोन का, और फोन का पता चल रहा है कि 18-9 मली डिस्पले होगी, और फ्रंट में कैमरा लग रहा है, यहां पर जो उसके साथ सेलफी फ्लैश मिल रही है, और पीछे क यहां पर चिन मिलती है, वो काफी मोटी है, मोटरोला ने अपनी ब्रेंडिंग देने के लिए यहां पर बहुत ही जगा वेस्ट कर दी है, बागी देखते हैं यह जब यह फोन लाँच होता है, तो फोन कितना अच्छा लगता है, कितना अच्छा नहीं लगता, बागी मेरे कोई चिन देखके काफी गुसा आ रहा है, कोई Blackberry का अगर फैन है तो बहुत से सुन लो, Blackberry का नया फोन आने वाला है, और यह 18-9 वाला डिस्प्ले के साथ होने वाला और यह Blackberry की तरव से पहला फोन होगा, जो 18-9 के साथ आ रहा है, बड़ कमाल की बात है, इनका जो यहां यहां पर नाम हुआ है, लीक वो हुआ है, बलाग कुछ नया है, यहां पर ड्रावना फोन है, पता नहीं क्या है, जो भी है, यहां पर फोन घोस के नाम से लीक हुआ है, और साथ में पता चल रहा है कि 18-9 डिस्प्ले है, वागी वेट करो, आज आज आएगा, जब भी आए यहां पर ओपो न शोकेस कर दिया, 5X वाला उप्टिकल जूम, यहां पर वीवो ने दिखा दिया, एक फूल स्क्रीन डिस्प्ले वाला फोन, यहां पर नाहीं एर पीस नहीं है, यहां पर आपको फोन कॉल्स वैसे ही सुनती है, जैसे कि यहां पर मी मिक्स में सुनती थी, और लिजिनल मी मिक्स में, तो वो ही कुछ यहां पर लगाया गया है, और साथ में नहीं यहां पर फिंगरबेंट स्कैनर है, और यह नहीं कोई बटन है, तो भ disable camera है, वो उपर सा पॉप आप करके निकलता है, और यहां पर जो इयर पीस है, वो in-beildt है, प्रोक्सिमिटी से सेसर हो चाहिए वो light ambient sensor हो सारे screen के अंडर है और यहां पर भाईया fingerprint scanner भी इसके अंदर ही चुपा है पर पहले आपको fingerprint scanner जो दिखाया गया था वो एक position पे था पर वीव के apex में यहां पर एक नई चीज आई है कि भाईया fingerprint scanner पुरे half screen तक है तो नीचे की half screen पूरी use करके आप fingerprint से phone को unlock कर सकते हो तो ये है Vivo का apex पर ये concept phone है अभी launch नहीं होगा इसका एक और कोई model जब Vivo निका देगी तो वो market में आएगा ये production में नहीं जाने वाला है तो एक concept दिखा दिया है आने वाले phones में जल्दी देखने को मिल सकता है इसके बार में वीडियो चाहते हो तो ज़रूर से comment करना तो वीवो के बाद ओपो अगर ना information यहां पर गलत बाद होगी तो ओपो भी आ गया है तो ओपो का पाद यह है वया हर साल कोपी करना होता है iPhone को whitesampping लेकर आ रहे और यहां पर fragile चल्रे रहें को बताया है कि 700 तो यह इस phone में power कर सकता है depart ik wielara इंदिस्क्रिप्चर में जा सकता है और अभी के लिए इतनी ही न्यूज्स सारी न्यूस किडम हो जाती है I hope कि आपको सारी की सारी news पसंद आई हो और बहुत interesting news थी आपके लिए important थी and चलो news खतम हो जाती है इससे पहले कि मैं वीडियो को खतम करूँ मेरे को बताना नीचे comment करके आपकी कौन सी favorite news रही आपको कौन सी वाली news सुनके सबसे जादा मज़ा आया जो भी गिलेता ही मैं हूँ मैं आप देख रहे हैं स्वामी अपना और अपने शानवा लुक रहे खेक है ख्याल कीप स्टमाइलेंग और वेस टेक केर कल 12 वजे लाइव ज़रूर आ जाईएगा बाबाए